तो बात करेंगे हम लोग यहाँ पे अपने lipidmetabolism के अंदर अपने लास्ट टॉपिक की, जो कि हमारा यहाँ पे biological significance of cholesterol and conversion of cholesterol into bile acid. अब देखो यहाँ पे कुछ और टॉपिक्स भी हमारे बच जाते हैं, लाइक हमारा lipidmetabolism डिसऑर्डर्स, जिसके अंदर हमारा हाइपर कोलेस्ट्रोलीमिया हो गया, फैटी लिवर हो गया और हमारा ओबेसिटी हो गया। देखो ये काफ़ी इजी है, आप लोग को बुक में देखने को मिल जाएगा, तो आप लोग वहाँ से रेफर कर लेना। बाकी यहाँ से क्वेश्चन भी बहुत कम ही देखने को मिलते हैं। ये क्वेश्चन हमारा अक्सर देखने को मिल जाता है, जो कि आज हम लोग देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो आप लोग कॉपी और पेन लेके बैठ जाइए और हम लोग अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बात करें हम लोग यहाँ पे cholesterol की, तो देखो सबसे पहले तो ये समझो कि cholesterol हमारा एक टाइप का लिपिड होता है सिंपली। अब इसकी अगर हम लोग थोड़ा सा थ्योरी पार्ट की बात करें तो cholesterol primarily belongs to a group of compounds known as sterols. यानी देखो ये हमारे जो है स्टेरॉल ग्रुप के कंपाउंड से बिलोंग करता है। आप लोगों ने स्टेरॉइड का नाम सुना होगा, तो जो हमारे स्टेरॉइड्स होते हैं उनके अंदर हमारा मेजर कंपोनेंट होता है cholesterol. It is the major component of cell membrane in human body. यानी हमारी जो सेल मेम्ब्रेन होती है, सेल मेम्ब्रेन किससे बनी होती है? फॉस्फोलिपिड से। तो जो लिपिड पार्ट होता है उसमें हमारा cholesterol देखने को मिलता है। It is a type of lipid present in our body, यानी एक टाइप का लिपिड ही है। It is naturally synthesized in our body in liver and also be obtain from external sources. देखो जो हमारा cholesterol है इसकी नेचुरली हमारी बॉडी में सिंथेसिस होती है, यानी कि नेचुरली हमारी बॉडी में भी बनता है। कहाँ बनता है? लिवर में। और इसको हम लोग यहाँ पे एक्सटर्नल सोर्सेज यानी कि डाइट से भी ले सकते हैं। अब डाइट की बात करें तो ये मेनली जो है हमारा जो है जो हमारे एनिमल ओरिजिन के फूड होते हैं उनमें ही देखने को मिलता है। लाइक जो हमारे नॉन वेजिटेरियन फूड होते हैं, फिश ऑयल हो गया, एग हो गया, उसमें आप लोग को ये ज़्यादा देखने को मिलता है। प्लांट ओरिजिन यानी कि वेजिटेरियन फूड में ये एब्सेंट होता है। लेकिन देखो यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि cholesterol को आप लोग को बहुत ज़्यादा एक्सटर्नल सोर्स से लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये हमारी बॉडी के लिए बिल्कुल भी अच्छा होता नहीं है। आप लोगों ने सुना होगा कि cholesterol अगर हार्ट वगैरह में बढ़ जाता है तो काफ़ी दिक्कत होती है। तो जितना हमारी बॉडी में सिंथेसिस हो जाती है उतना हमारे लिए नेसेसरी रहता है, हमें इसको बाहर से एक्स्ट्रा लेने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। तो ये सारी कुछ बातें हैं। बाकी देखो मेनली हमारा बायोलॉजिकल सिग्निफिकेंस की बात करें, यानी कि cholesterol की हमारी बॉडी में इंपॉर्टेंस क्या है। देखो वैसे तो ये ज़्यादा अच्छा नहीं होता है, लेकिन कुछ हमारा जो है इंपॉर्टेंट भी होता है, यानी कि कुछ हमारे इंपॉर्टेंट काम भी होते हैं। Like it is the major structural component of cell membrane, cell membrane का मेजर स्ट्रक्चरल कंपोनेंट होता है। It is the most essential ingredient in the structure of lipoprotein. देखो जो हमारे लाइपोप्रोटीन होते हैं तो यहाँ पे देखो लाइपोप्रोटीन क्या करते हैं, हमारे लिपिड और इन सबको कैरी करने का काम करते हैं। तो उनके अंदर हमारा यहाँ पे मेजर एसेंशियल इंग्रेडिएंट होता है। बेसिकली cholesterol को भी हमारे लाइपोप्रोटीन ही एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करवाते हैं। और It is the precursor of bile acid. देखो प्रीकर्सर क्या होता है, देखो प्रीकर्सर का मतलब होता है कि, अ, जैसे कि कोई भी चीज़ अगर बन रही हो तो उसमें सबसे पहला जो एलिमेंट होता है, समझ रहे हो, स्टार्टिंग मटेरियल, यानी कि ये जो हमारा बाइल एसिड है इसको बनाने के लिए हमें cholesterol की ही ज़रूरत पड़ती है, यानी cholesterol से ही हमारा बाइल एसिड बनता है, समझ रहे हो। प्री, प्रीकर्सर मतलब कि जिससे फॉर्मेशन होता है, तो बाइल एसिड का फॉर्मेशन हमारा cholesterol से होता है। अब देखो ये हमारे सिर्फ बाइल एसिड ही नहीं बल्कि ये हमारे विटामिन डी के भी प्रीकर्सर होते हैं, and most important it is also the precursor of various steroidal hormones like progesterone, androgens, corticosteroids. यानी यहाँ पे देखो जो हमारे, अ, मेजर यहाँ पे स्टेरॉयड हार्मोन्स होते हैं, सेक्स हार्मोन्स होते हैं, लाइक हमारा, अ, फीमेल्स में प्रोजेस्ट्रॉन होता है, ठीक है, और, अ, मेल्स में यहाँ पे टेस्टोस्टेरोन होता है, तो उन सब में भी हमारा यहाँ पे ये मेजर प्रीकर्सर होता है, यानी इन्हीं से हमारे इन सब की सिंथेसिस देखने को मिलती है। Now fatty acids are transported to liver as cholesterol esters, यानी कि जब हमारे फैटी एसिड का लिवर में ट्रांसपोर्ट होता है तो वो भी हमारे यहाँ पे cholesterol के थ्रू होता है, ठीक है, एस्टर के फॉर्म में। और यहाँ पे ये नर्व फाइबर्स के इंसुलेशन में भी रोल प्ले करते हैं। Although cholesterol has various biological significance but its high concentration can leads to atherosclerosis. यानी यहाँ पे देखो cholesterol वैसे तो चलो थोड़ा बहुत काम का होता है हमारी बॉडी के लिए, लेकिन यहाँ पे देखो इसकी ज़्यादा कंसंट्रेशन अगर बढ़ गई तो वो हमारा जो है एथेरोस्क्लेरोसिस को यहाँ पे कॉज कर सकता है। अब देखो ये क्या होता है, बेसिकली इसके अंदर होता क्या है, जो हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं, ठीक है, तो उसके अंदर हमारा यहाँ पे जो है कुछ लिपिड पार्ट का डेवलपमेंट हो जाता है, ठीक है। अब देखो जैसे ये हमारी ब्लड वेसल है, अब ये हमारा ब्लड फ्लो हो रहा है, अब यहाँ पे अगर जो है हमारा ब्लड वेसल के अंदर जो है लिपिड आके फंस गया तो क्या होगा, हमारा ब्लड फ्लो डिस्टर्ब हो जाएगा। अब देखो अगर थोड़ा है तो चलो थोड़ा तो चलो ब्लड ऐसे निकल जाएगा मान लो, लेकिन अगर ज़्यादा हो गया, ठीक है, अगर मान लो इसने ऐसा ज़्यादा सा कर दिया तो ब्लड हमारा जाम हो जाएगा, ब्लड आगे ही नहीं जा पाएगा, और इसकी वजह से क्या होगा, अल्टीमेटली जब ब्लड ही नहीं मिलेगा बॉडी को तो डेथ हो जाएगी। तो काफ़ी मतलब हार्मफुल भी हो सकता है हमारी बॉडी के लिए। अब देखो इसके अंदर जो हमारा मेजर टॉपिक है जिसको हम लोग को पढ़ना है वो है हमारा यहाँ पे conversion of cholesterol into bile acid. अब देखो जो हमारा बाइल एसिड होता है तो इसकी प्रोडक्शन हमारी लिवर में होती है, और कैसे होती है, cholesterol के थ्रू होती है। और इसका काम क्या होता है, it promotes the absorption of lipids and fat soluble vitamins. यानी कि देखो जो, जैसे कि हम लोग कुछ भी डाइट से ले रहे हैं तो उसमें जो हमारा लिपिड होता है और जो कुछ हमारे ऐसे विटामिन्स होते हैं जो कि सिर्फ फैट सॉल्युबल होते हैं, लाइक हमारा vitamin A D E and K, ये चार जो हमारे विटामिन है ये मेनली हमारे फैट सॉल्युबल होते हैं। तो उनके यहाँ पे, अ, कह सकते हो कि एब्जॉर्प्शन में हमारी बॉडी में ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्या, बाइल एसिड। अब बाइल एसिड का फॉर्मेशन कैसे होता है, cholesterol के थ्रू होता है। कैसे होता है तो उसी को हम लोग को देखना है। तो यहाँ पे देखो कुछ हमारी, अ, सिंपल सी कुछ स्टेप की प्रोसीजर है। अ, सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले जो हमारा cholesterol है ये हमारा कन्वर्ट हो जाता है सेवन हाइड्रोक्सी cholesterol में, और एंजाइम हमारा कौन सा होता है, सेवन अल्फा, अ, हाइड्रोक्सीलेज, ठीक है। और यहाँ पे देखो जो हमारा एक एन ए डी एफ, एक N A D P H है उसका कंजम्पशन होता है और हमारा N A D P plus में कन्वर्ट हो जाता है, और यहाँ पे हमारा एक ऑक्सीजन भी जो है रिलीज होता है।
अब ये जो हमारा सेवन हाइड्रोक्सी cholesterol है ये हमारा फर्दर जो है दो पार्ट में ब्रेक हो जाता है। सबसे पहला होता है हमारा यहाँ पे कोलिक एसिड और दूसरा होता है हमारे यहाँ पे कीनो डीऑक्सी कोलिक एसिड। यहाँ पे देखो कुछ हमारे सेवरल स्टेप की प्रोसेस होती है, बट यहाँ पे फाइनली इन दोनों पार्ट में ब्रेक हो जाता है। अब देखो जो हमारा कोलिक एसिड है और जो हमारा कीनो डीऑक्सीकोलिक एसिड है, सो यहाँ से थोड़ा सा ध्यान से देखना। जो हमारा कोलिक एसिड है अगर ये हमारा ग्लाइसिन की प्रेजेंस में रिएक्शन कर रहा है तो ये हमारा कन्वर्ट हो जाता है ग्लाइकोलिक, ग्लाइकोकोलिक एसिड में, और अगर ये हमारा टॉरिन की प्रेजेंस में रिएक्शन कर रहा है तो हमारा ये कन्वर्ट हो जाता है टॉरिकोलिक एसिड में। और देखो यहाँ पे बहुत ध्यान से सुनना, ये जो हमारा ग्लाइकोकोलिक एसिड है और ये जो हमारा टॉरोकोलिक एसिड है, ये दोनों होते हैं हमारे यहाँ पे प्राइमरी बाइल एसिड। एंड बिल्कुल इसी के तरीके से जो हमारा कीनो डीऑक्सीकोलिक एसिड है ये भी हमारे यहाँ पे टॉरिन या फिर ग्लाइसिन की प्रेजेंस में किस में कन्वर्ट हो जाता है, या तो हमारा टॉरोकीनोडीऑक्सीकोलिक, देखो यहाँ पे डैश का मतलब है कि यहाँ से आप लोगों को जोड़ना है टॉरोकीनोडीऑक्सीकोलिक एसिड या फिर ग्लाइकोकीनो, अगर ग्लाइसिन है तो ग्लाइकोकीनो और टॉरिन है तो टॉरोकीनो डीऑक्सीकोलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। और ये चारों हमारे होते हैं प्राइमरी बाइल एसिड। अब देखो अब यहाँ पे ये फर्दर जो है, ये जो हमारे प्राइमरी बाइल एसिड है, तो यहाँ पे देखो हमारे इंटेस्टाइन में प्रेजेंस होते हैं कुछ बैक्टीरिया, तो ये चारों हमारे, अ, अ, इन बैक्टीरिया के साथ यहाँ पे रिएक्ट करके किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, ये हमारा कन्वर्ट हो जाता है ग्लाइकोकोलिक हमारा डीऑक्सीकोलिक एसिड में, और ये हमारा कन्वर्ट हो जाता है लाइथोकोलिक एसिड में, और ये दोनों होते हैं हमारे यहाँ पे सेकेंडरी बाइल एसिड। तो इस तरीके से होता है हमारे यहाँ पे बाइल एसिड का सिंथेसिस फ्रॉम cholesterol. अब थोड़ा सा अगर हम लोग यहाँ पे लैंग्वेज के टर्म में बात करें तो, अ, यहाँ पे देखो क्या होता है। सबसे पहले जो हमारा cholesterol है वो हमारा पहले किस में कन्वर्ट होता है, सेवन हाइड्रोक्सी cholesterol में। एंजाइम कौन सा होता है, सेवन अल्फा हाइड्रोक्सिलेज। अब ये जो हमारा सेवन हाइड्रोक्सी cholesterol है ये हमारा ब्रेक हो जाता है कोलिक एसिड में और कीनोडीऑक्सीकोलिक एसिड में, and these are the primary bile acid. On conjugation with glycine और टॉरिन conjugated bile acids are formed, यानी कि देखो जब ये ग्लाइसिन और टॉरिन से ये दोनों रिएक्ट करते हैं तो हमारा जो है कॉन्जुगेटेड फॉर्म होता है कौन सा, ग्लाइकोकोलिक, टॉरोकोलिक या फिर ग्लाइकोकीनोडीऑक्सीकोलिक, टॉरोकीनोडीऑक्सीकोलिक। And finally in the presence of bacterial enzymes हमारा जो है सेकेंडरी बाइल एसिड फॉर्म हो जाता है, जो कि हमारा कौन सा होता है, डीऑक्सीकोलिक या फिर लाइथोकोलिक। तो देखो यहाँ पे थ्योरी आप लोग बहुत आराम से बना के लिख सकते हो, अ, बिल्कुल यही सारे स्टेप्स आप लोग को लिखने रहते हैं, और चाहो तो इसको थोड़ा सा बड़ा भी लिख सकते हो आप लोग बहुत आराम से। बाकी I hope कि आप लोग समझ गए होंगे, और मिलते हैं हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.